For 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 का क्या हिंदी मतलब होता है? आइए छोटी सी वीडियो में देख लेते हैं। तो दोस्तों फॉर एक बहुत ही कॉमन वर्ड होता है। फॉर को हम के लिए, के स्थान पर या क्योंकि इन हिंदी शब्दों के लिए यूज़ करते हैं। तो फॉर का हिंदी मतलब होता है के लिए, के स्थान पर या क्योंकि। चलिए हम फॉर एग्जाम्पल्स भी देख लेते हैं। I am going for some breakfast I am going for some breakfast मतलब मैं कुछ नाश्ते के लिए जा रहा हूँ। तो मतलब जैसे कोई व्यक्ति नाश्ता करने के लिए जाता है या नाश्ते के लिए जा रहे होते हैं तो वो कह सकते हैं I am going for some breakfast मैं कुछ नाश्ते के लिए जा रहा हूँ। तो इस सेंटेंस में फॉर का मीनिंग हुआ के लिए। दोस्तों, उम्मीद है आपको इस वर्ड का मीनिंग अच्छे से समझ आ गया होगा। इसी तरीके की Word-meaning की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। और हाँ, अब Vocabulary Bank को इंस्टाग्राम पर भी जाके फॉलो कर सकते हैं। Thank you.